टीम इंडिया ने प्रैक्टिस मैच में बांगलादेश को हराया रोहिच सर्मा एंड कंपिनी ने अपना दबदबा दिखाया प्रैक्टिस मैच के बाद टीम इंडिया को लगा बड़ा जटका तूफानी खिलाणी की अचानक हुई घर वापसी जानिये क्या है वापस लोटने की वजा T20 वर्लकप से पहले भारत और बांगलादेश के बीच खेले गई प्रैक्टिस मैच में भारते टीम ने दमदार प्रदरसन करते हुए जीत दर्ज की भारते टीम ने बल्ले बाजी और गेंद बाजी दोनों ही डिपार्टमेंट में सांधार खेल दिखाया और बांगलादेश का बैंड बजाया इस मुकाबले में भारते टीम ने पहले बल्ले बाजी करते हुए बीस ओवर में पाच विकेट के नुक्सान पर 182 रनों का स्कोर बनाया था जिसमें रिजब पंत के बल्लों से 53 रनों की पारी देखने को मिली तो वहीं हार्दिक पांडिया ने भी नाबाज 40 रन मनाए इस टारगेट का पीछा करने उतरी बांगलादेश की टीम ने 41 के स्कोर तक ही अपने आधी टीम को गवा दिया था इसके बाद पूरी टीम 20 ओवर में सिर्फ 122 रनों के स्कोर तक ही पहुचने में कामियाब हो सकी और भारत ने इस मुकाबले को 60 रनों से अपने नाम कर लिया टीम इंडिया को इस मुकाबले में जीत तो मिली लेकिन भारते टीम की जीत का मज़ा तब किरकरा हो गया जब अचानक से टीम इंडिया का एक स्टार खिलाली भारत लोडने पर मजबूर हो गया आखिर ऐसा क्या हुआ आनन फानन में इस खिलाली को टीम इंडिया का साथ क्यों छोड़ना पड़ा बताएंगे आपको लेकिन उससे पहले अगर आप टीम इंडिया के पक्के वाले फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक और सेड़ जरू कर दीजिए और साथे साथ हमें कॉमेंट करके बताईए कि इस बार कौनची टीम जीतेगी टी-20 वल्ड कप का खिताब टीम इंडिया को लगा जटका तूफानी खिलाली वापस लोटा भारत टीम इंडिया इन दिनों अमेरिका में है जहां भारते खिलाली टी-20 वल्ड कप के लिए जमकर तयारियों में जुटे हैं इसी सिलसिले में भारते टीम ने बांगलादेश के खिलाब अभ्यास मैच में 60 रनों की दमदार जीत दर्ज की लेकिन इस जीत के बाद टीम इडिया की जीत का सुवाद तब किरकिरा हो गया जब भारते टीम के श्टार खिलाली संजु सैमसन को भारत वापस लोटना पड़ा जी हाँ, संजू बांगलादेश के खिलाब खेले गए प्रैक्टिस मैच के बाद भारत वापस लोटाए है वैसे भी बांगलादेश के खिलाब प्रैक्टिस मैच में संजू ओपनिंग के लिए उतरे थे और उनका परदसन खराब ही रहा था जहां उन्होंने IPL 2024 में 500 से जादा रन बनाए थे वहीं बांगलादेश के खिलाब प्रैक्टिस मैच में संजू ने 6 गेंदों में सिर्फ एक ही रन बना पाए लेकिन संजू का ये खराब परदसन उनके भारत वापस लोटने की वज़ा नहीं है क्योंकि बांगलादेश के खिलाब मैच खत्म होने के तुरंद बाद ही संजू सैमसंग भारत वापस लोटने की लिए निकल पड़े दरसल संजू के यूँ अचानक से अमेरिका से वापस आने की वज़ा पारिवारिक कारण है रिपोर्ट्स के मुताबिक संजू सैमसंग की पतनी चार उल्टा रमेज प्रेगनेंट है और इन दोनों के घर जल्दी नन्ना महमान आने वाला है तो जैसे ही बांगलादेश के खिलाब भारत को जीत मिली वैसे ही संजू के घर से फोन आया और वो आनन फानन में भारत के लिए वापस आने के लिए निकल पड़े है वैसे टीट्वन्टी वल्ड कप में भारत का पहला मुकाबला पाच जून को आयरलेंड से है इसके बार टीम इंडिया को अपना दूसरा मुकाबला सीधा नो जून को पाकिस्तान के खिलाब खेलना है वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है जैसे टीम इंडिया ने बांगलादेश को एक तरफा मुकाबले में हराया है क्या भारते टीम इसी परदरसन को जारी रख पाएगी क्या रोहिस सर्मा एंड कमपनी इस बार T20 वल्लकप 2024 की ट्रोफी जीत पाएगी कॉमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलो जरू करें साथे साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर करना बिल्कुल मत भूलिएगा